फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं कि कौन सा फेस मास्क वाकई यूसफुल है, वाकई आपको प्रोटेक्शन देता है, क्योंकि अभी फेस मास्क अपना फर्स लाइन अफ प्रोटेक्शन हो गया है, इसलिए कॉस्ट की नजर से नहीं, यूज की नजर से, बेनिफिट्स क नजर से हम आज फेस मास्क का कमपारिजन करने वाले हैं, फ्रेंड्स मेरे पस घर में तीन फेस मास्क है, मैं उन तीनों को ही आपको दिखाऊंगी कि कैसे वो कैसे कौन सा वाला फेस मास्क सबसे ज्यादा यूसफुल है, एक सिंपल से एक्सपरिमेंट से, देखिए जैसे एक ये फेस मास्क है, जो अभी बहुत चल रहा है, सभी यूस कर रहे हैं, ये काफी सस्ता भी है, मैं खुद भी कहती हूँ कि ये बहुत कॉस्ट एफेक्टिव है, एक ये हुआ, एक ये फेस मास्क है, के एन 95, जो थोड़ा महेंगा है, लेकिन ये क्या value for money है, क्या worth है, इ इसी फेस मास्क से, ये देखिए, मैं एक छोटा सा experiment आपको करके दिखाने वाली हूँ, ये नॉर्मल माचिस की तिल्ली है, अगर ये तिल्ली बुझ जाती है, तो इसका मतलब ये फेस मास्क काम का नहीं है, मतलब basic line ये होती है, इसकी, कि माचिस की तिल्ली बुझनी नहीं चाहिए, इससे पता चलता है, कि आपके मुझ की भाप आपके फेस मास्क से बाहर नहीं आ रही है, और बाहर वालों के मुझ की भाप आप तक नहीं आ रही है, तो आईए देखते हैं, अगर भाप आ रही होगी बाहर से या अभीतर से, तो इसकी तिल्ली बुझ जाएगी, और नहीं आ रही होगी, तो नहीं बुझेगी, आईए देखते हैं इसका मतलब ये इसलिए बुझी कि मेरे मुझे जो हवा निकल रही थी वो ये इस मास्क के थुरू आई और इसको बुझा दी मास्क के बाहर हवा नहीं आनी चाहिए और दूसरा ये चीज आप देखिए कि ये जो मास्क है, ये खाली इतना ही कवर करता है ये चिन तक कवर करता है, आपके मास्क को यहां तक कवर करना चाहिए इसलिए ये मास्क फाल्दू है, इसे यूज़ करने का कोई मतलब नहीं है, इसे फैंक देना चाहिए अब मैं यूज करती हूँ ये वाला मास्क, ये देखें, ये मास्क का कवरेज अच्छा है, यहाँ पूरा नाक मेरा कवर हो गया है, यहाँ तक कवर हो गया है ये, अब ये हम ये वाला ट्राइ करेंगे, तिल्ली वाला एक्सपेरिमेंट, ये देखें, ये मैंने जलाया, इससे क्या प्रूव हुआ? ये तो और भी फाल्तु निकला, इसे भी फैंक देना चाहिए, अब मैं यूज करती हूँ ये वाला मास्क, ये वाला मास्क का कवरिज अच्छा है, ठीक है? इससे मैं ये देखी, पूरा नाक वाक सब कवर हो रहा है, चिन कवर हो रहा है, ये नाक पर बठाने के लिए ये पिर ने, जिसे यहाँ पर आप टाइट कर सकते हैं, यहाँ पर वेंटिलेशन के लिए थोड़ा सा बना वाला है, अब हम ये सेकेंड टेस्ट करते हैं, तिल्ली वाला है, मैंने पूरा आपने देखा होगा, मैंने पूरा दम लगा दिया, लेकिन मैं इसे बुझा नहीं पाई, तिल्ली की लॉब थोड़ी से भी इधर उधर नहीं हुई, इसका मतलब मेरी सांसे इसको क्रॉस करके नहीं जा रही थी, और बाहर वाले की जो मुझ की भाप है, सांसे हैं, वाइरस है, बैक्टिरिया है, वो मेरे तक नहीं आ रहा है, इसलिए बेस्ट यही है, ये तो एकदम बेकार है, अब भी हमारे लिए, और ये जो है, ये थोड़ा थोड़ा ठीक है, लेकिन बहुत अच्छा नहीं है, हाँ आपका फर्स्ट लियर ऑफ प्रोटेक्शन है, अभी आज के इस माहौल में, तो इसमें कंजूसी मत करिए, और इसे फ्लीज यूज कर देए, तो फ्रेंज आज के लिए इतना ही, वाइ वाइ